तो अगर आप सभी लोग ने एक best dishwasher in India खरीदने का प्लान बना लिया है और आप लोग कंफ्यूजन हैं कि मैं कौन सा dishwasher लूं, बहुत सारे सवाल मन में आ रहे हैं कि dishwasher क्या मुझे लेना चाहिए, क्या उसके अंदर हम लोग डिटर्जेंट या नॉर्मल सोप यूज़ कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, पावर कंजप्शन कितना होगा, वाटर कैपेसिटी कितनी होगी, किस तरह के बर्तन उसमें आप लोग धो सकते हैं, क्या हम लोग उसके अंदर कढ़ाई धो सकते हैं या कुकर धो सकते हैं। इस तरह के अगर आपके मन में सवाल हैं तो ये वीडियो आप सभी लोग के लिए सच में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत ज़्यादा समय लगा। मैंने बहुत सारे एक्सपर्ट्स के ओपिनियन देखे, वीडियोस देखे, आर्टिकल्स चेकआउट करिए, मतलब उस इन सारे चीज़ को करने के बाद मैंने ये टॉप फाइव की best dishwasher in India की लिस्ट तैयार करी है। पहले मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूँ, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। आप लोग इन पांचों प्रोडक्ट में कोई से भी प्रोडक्ट परचेस कर सकते हैं। अगर पसंद आए तो अमेजन से परचेस करिए, जैसे कि मैंने सारे प्रोडक्ट की जो लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, या तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए और किसी लोकल शॉप में भी जाके आप लोग इन प्रोडक्ट को परचेस कर सकते हैं। लेकिन एक बात मैं आपको गारंटी यहाँ पर जरूर दे रहा हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखना नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ मैंने सारी की सारी जानकारी कवर करी है। इन सारे dishwasher को सेलेक्ट करने में मैंने यहाँ पे कुछ बेसिक बेसिक क्राइटेरिया रखा है, जैसे कि मैंने उसकी कैपेसिटी देखी है, कितने इसमें वॉश प्रोग्राम आते हैं, उसके बाद मैंने देखा उसमें वाटर कंजप्शन कितना है, पावर कंजप्शन कितना है, उसके बाद मैंने देखा उसमें कितने तरह के उसमें आपको सेंसर मिलते हैं, ब्रांड का रेपुटेशन कैसा है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट उसके कस्टमर रिव्यूज कैसे हैं, क्योंकि कस्टमर ही एक्चुअली उसका मेन फीचर वगैरह बताते हैं कि वो प्रोडक्ट सही है नहीं है। ब्रांड वारंटी मैंने आपको ऑलरेडी बता दी, बिल्ड क्वालिटी कैसी है, मतलब इतने सारे पॉइंट को सोच समझ के मैंने ये आप सभी लोग के लिए लिस्ट तैयार करी है। तो बस आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, प्लीज आप सभी लोग मुझे अपना एक कुछ कीमती समय दीजिए ताकि मैं आपको ये सारी की सारी जानकारी अच्छे से समझा पाऊँ। देखिए वीडियो डेफिनेटली थोड़ा लंबा होगा क्योंकि यहाँ मैं कुछ भी फास्ट फॉरवर्ड नहीं बताऊंगा, सब कुछ डिटेल में क्रिस्टल के लिए बताऊंगा, ताकि आपका जो इन्वेस्टमेंट है, आप जो इन्वेस्ट करेंगे इस इसको खरीदने में, वो बिल्कुल फालतू मत जाए और आप लोग एक अच्छा वाला ही dishwasher यहाँ से खरीद के जाएं। इस वीडियो को लास्ट में मैंने इसका छोटा सा डिटेल में बाइंग गाइड बताया, जहां पे मैंने आपको कुछ ऐसी सीक्रेट जानकारी बताई जो कि आप सभी को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मे बी वो आपके dishwasher के जब यूज़ करेंगे आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे बेनिफिट करेगा। सो चलिए दोस्तों इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ इंडिया के top five best dishwasher in India. So let's begin the video.
Fifth number का best dishwasher in India में आपको रिकमेंड करूंगा वो है फेबर ब्रांड का ये वाला dishwasher. फिलहाल जो इसकी कीमत चल रही चल रही है अराउंड अड़तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये के आसपास। इसके काफ़ी सारे फीचर हैं। सबसे पहले तो आप लोग देखिए ये एक 14 प्लेस सेटिंग वाला dishwasher है जो कि 6 से 8 मेंबर के लिए बिल्कुल सफिशिएंट है। इसका जो रैक है वो काफ़ी अच्छे से एडजस्ट भी होता है और फोल्ड भी हो सकता है ताकि आप लोग और भी बर्तन रख पाएँ। दो साल की इसके अंदर आपको वारंटी मिलती है। नॉइज़ लेवल देखिए बहुत ज़्यादा कम ये नॉइज़ प्रोड्यूस कर रहा है अराउंड फोर्टी फोर डीबी का और अराउंड नाइन लीटर ये वाटर कंज्यूम यहाँ पे करता है। अगर हम लोग बात करें इसके वॉशिंग मोड्स के बारे में तो यहाँ पे नॉर्मल है, इको है, 90 मिनट्स है, ग्लास है, rapid soak, auto wash, intensive, इतने सारे इसके अंदर आपको वॉश प्रोग्राम मिलेंगे।
जो कि बहुत ही ज़्यादा सही है। चाइल्ड लॉक के फीचर के साथ भी आता है, अगर बच्चा इसकी गलती से टच मत करें उसके लिए भी यहाँ पे फीचर दिया है। और एक और अच्छी बात क्या है, इसके अंदर डीले स्टार्ट फीचर साथ इंटेंसिव कढ़ाई वाला भी फीचर आता है। ये से कुछ फीचर्स है जो कि मैं आपको डिटेल बताऊं, जैसे इसका ऑटो वाला फीचर जिसके अंदर ऑटोमेटिकली आपका dishwasher कितना पानी चाहिए, कितना टाइम लगेगा, सब कुछ ऑटोमेटिकली करता है। इसका थ्री डी वॉश टेक्नोलॉजी देखिए, जैसे मैंने बताया थ्री स्प्रे आर्म्स है जो कि तीन अलग अलग डायरेक्शन में पूरा मूव करता है ताकि आपके बर्तन को काफ़ी अच्छे से कोने कोने से अच्छे से क्लीन कर पाए। साथ साथ इसके अंदर एक डुअल जोन वॉश वाला भी फीचर दिया है, जैसे आप लोग कुछ चाहते हैं कोई स्पेसिफिक एरिया में ज़्यादा अच्छे से क्लीनिंग हो, टारगेटेड क्लीनिंग हो, तो आप लोग इस डुअल जोन वॉश का फीचर यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो अपर पोर्शन में हो चाहे लोअर पोर्शन में। और जो उसके बर्तन भी सूख के आते हैं वो काफ़ी अच्छे से सूख सूख के बाहर निकलते हैं, क्योंकि टेम्परेचर आप लोग यहाँ पे डेफिनेटली कंट्रोल यहाँ पे कर सकते हैं। ये इसका ओवरऑल dishwasher का आप लोग लुक देखिए, कितने सारे इसके अंदर बर्तन रख सकते हैं, काफ़ी सही फीचर के साथ आता है। इसका डायमेंशन भी आप लोग देख सकते हैं कि इसकी ओवरऑल लेंथ, विड्थ, हाइट कितनी ज़्यादा है, कि आपके किचन में फिट होता है नहीं होता है। और अगर आपका बजट कम, एक कम बजट में चाहिए तो डेफिनेटली आप लोग ये ले सकते हैं। फोर्थ नंबर का best dishwasher in India recommend करूँगा वो है आई का नेपच्यून एस एक्स वन। ये वाला dishwasher फिलहाल जो उसकी कीमत चल रही है वो चल रही है करीब फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास। इसका भी जो, जो अपर रैक है वो कम्प्लीटली एडजस्टेबल है, उसको आप लोग एडजस्ट कर सकते हैं। ये 15 प्लेस सेटिंग्स के साथ आता है, मतलब और भी फैमिली मेम्बर्स है तो डेफिनेटली आप इसको चेकआउट करेगा। इसके अंदर भी आपको दो साल की वारंटी मिलती है, नॉइज़ लेवल अराउंड 45 डीबी का है और वाटर कंजप्शन यहाँ पे आपको टोटल 9 लीटर का पर साइकिल मिलता है। एट अलग अलग तरह के इसमें आपको वॉश प्रोग्राम मिलते हैं। इसके अंदर दो ही 360 स्प्रे आर्म्स लगे हैं जो कि क्लीन करने में बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंट है। और इसके अंदर एक जो खास बात है ना, इसके अंदर वाटर करीब 70 डिग्री सेल्सियस तक ये पानी को गर्म करके आपके बर्तन को धोता है ताकि जितने भी जर्म्स वगैरह सब कुछ ऐसे अच्छे से पूरा ख़त्म हो जाए। और इसके अंदर built in water softening device है, अगर आपके एरिया में वाटर थोड़ा हार्ड है तो ये ऑटोमेटिकली उसको सॉफ्ट कर देता है। यहाँ पे आप लोग इसका जेट स्प्रे का देखिए, मैं आपको यहाँ पे वीडियो दिखा रहा हूँ किस तरह से ये जो two three sixty degree spray arms है किस तरह से बर्तन को काफ़ी अच्छे से क्लीन करते हैं। उसके बाद यहाँ पे हॉट वाटर भी इसमें पुश किया है ताकि आपके बर्तन जितने जर्म्स वगैरह है वो अच्छे से यहाँ पे रिमूव हो जाए। इसके अंदर एक फ्लेक्सी लोड वाला फीचर, जैसे मान लीजिए आप लोग सिर्फ हाफ बर्तन ही धोना चाहते हैं तो आप फ्लेक्सी लोड का यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जेट वॉशिंग वाला भी फीचर जिसमें आपको बहुत जल्दी ये वॉश करके दे देगा और इसकी कैपेसिटी भी आप लोग देख सकते हैं कितने सारे बर्तन इसमें आप लोग बहुत आसानी तरीके से यहाँ पे रख सकते हैं। इसके वॉश प्रोग्राम के बारे बारे में ऑलरेडी आपको बता दिया, सब सिर्फ एक बटन दबाना है और ये अपने आप को सेल्फ क्लीन भी करता है। अगर आप चाहते हैं dishwasher अपने आप क्लीन करे तो इसके अंदर सेल्फ क्लीन वाला फीचर है जिसके कारण ये तुरंत अपने आप को क्लीन कर देता है। और इसके अंदर स्टीम ड्राइंग वाला फीचर है जो कि स्टीम की मदद से आपके बर्तन को यहाँ पे सुखाता है। डीले स्टार्ट देखेंगे तो करीब आप लोग एक से लेकर चौबीस घंटे तक इसमें अपने टाइम भी यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं जो कि बहुत ज़्यादा सही है।
थर्ड नंबर पे best dishwasher in India recommend करूँगा वो है सीमेंस का ये वाला मॉडल, बहुत ज़्यादा सही इसके कस्टमर रिव्यूज़ है। फिलहाल इसकी जो कीमत चल रही है वो पैंतालीस हज़ार रुपये के आसपास चल रही है। थर्टीन प्लेस सेटिंग्स के साथ ही आपको आता है, दो साल की वारंटी है। नॉइज़ लेवल डेफिनेटली थोड़ा सा ज़्यादा अराउंड फिफ्टी टू डीबी का है। वाटर कंजप्शन देखिए अराउंड साढ़े नौ लीटर का वाटर कंजप्शन है। छः अलग अलग वॉश प्रोग्राम आते हैं। जो इसका मोटर है वो बहुत ज़्यादा सही है। सीमेंस के जितने भी प्रोडक्ट होते हैं उनकी बिल्ड क्वालिटी सच में नेक्स्ट लेवल की होती है, मतलब बहुत अच्छी क्वालिटीज़ के आते हैं। इसके अंदर भी आपको in build water softening device दिया जो कि आपको वाटर को सॉफ्ट करता है। दस साल की इसमें आपको वारंटी मिलती है रस्ट के ऊपर। और इस dishwasher में आप, में भी आपको टोटल दो अलग अलग स्प्रे मिलेंगे। अपर रैक कंप्लीटली एडजस्टेबल है। लेकिन एक्स्ट्रा फीचर के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे एलईडी सॉल्ट रिफिल इंडिकेटर, अगर सॉल्ट कमी हो गया तो वो आपको इंडिकेट करेगा। एक्वा सेंसर लोड सेंसर दिया, मतलब ऑटोमेटिकली ये बताएगा कितना पानी आपके बर्तन को धोने में लगेगा, कितना लोड है उसके अकॉर्डिंग सब कुछ ये एडजस्ट करेगा। तो इसके जो सेंसर होते हैं ना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ पे इसका मोटर देखिए जो कि काफ़ी कम एनर्जी में काम करता है। और वेरियो इको फीचर है जो कि करीब जो अप्रॉक्सीमेटली दो टू आवर्स ट्वेंटी मिनट्स में कम्प्लीटली वॉश, मतलब आपके बर्तन को सारे धो के बाहर निकाल के दे देगा। और ये मैंने इसके बारे में ऑलरेडी आपको बता दिया, aqua sensor, load sensor, half load program भी आता है, मतलब अगर आप लोग हाफ बर्तन धोना चाहते हैं तो वो भी इसके अंदर डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं। ये इसका ओवरऑल पैनल देखिए तो काफ़ी ईजी टू यूज़ है, सिर्फ प्रेस ऑफ बटन में ये सब कुछ जैसे आपके वॉशिंग मशीन होता है सेम उसी स्टाइल में आप लोग इसको बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर एडिशनल कटलरी बॉक्स भी दिया जिसके अंदर आप छोटे छोटे जो कटलरी वगैरह तो उसको काफ़ी अच्छे से यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। मतलब ये काफ़ी सही है, सेंसर इसका काफ़ी सही है। एक इसका प्राइस पॉइंट थोड़ा डेफिनेटली हाई है, लेकिन सेंसर के चलते काफ़ी ज़्यादा ये सही है। सेकंड नंबर का best dishwasher in India recommend करूँगा वो है बॉश का। ये तो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। इसकी कीमत भी देखिए मात्र छत्तीस हज़ार दो सौ नब्बे रुपये के आसपास आपको ये मिलता है और ये बेस्ट सेलिंग है। ये करीब थर्टीन प्लस सेटिंग से साथ ही आपको मिलता है, दो साल की वारंटी है। नॉइज़ लेवल यहाँ पे आपको अराउंड फिफ्टी टू डीबी का मिलेगा, वाटर कंजप्शन करीब साढ़े नौ लीटर का मिलेगा, सिक्स इंटेंसिव वॉश प्रोग्राम मिलेगा। और इसके अंदर एक स्पेशल कढ़ाई वाला प्रोग्राम है, जैसे कढ़ाई वगैरह धोना होता है जिसमें काफ़ी ज़्यादा तेल मसाला लगता है, तो उसको भी धोने के लिए इसमें बहुत अच्छा एक अलग से प्रोग्राम दिया हुआ है। इसका भी जो मोटर है वो काफ़ी साइलेंट मोटर है और इसके अंदर एक ड्राई ऑप्शन भी आता है जो कि आपके सारे बर्तनों को काफ़ी जैसे यहाँ पे ड्राई भी कर देता है। इसके अंदर फीचर के बारे में देखेंगे तो ऑटोमेटिक डिटर्जेंट डिटेक्शन है, मतलब कितना डिटर्जेंट जाना चाहिए नहीं चाहिए, कम है तो भी डिटेक्ट करके बताएगा। और एक हाइजीन प्लस वाला ऑप्शन है जो कि आपके बर्तनों को काफ़ी अच्छे से हीट करके बिल्कुल हाइजीनिक तरीके से सारे जर्म्स बैक्टीरिया को किल करके ये आपको साफ़ सुथरा बर्तन देता है। ये इसका कटलरी बॉक्स जिसके अंदर आप लोग स्पून फोक्स वगैरह रख सकते हैं। ये हाफ लोड में भी काम करता है, जैसे आप लोग हाफ हाफ बर्तन ही धोना चाहते हैं तो उसके अंदर भी आप लोग इस dishwasher को यूज़ कर सकते हैं। स्पेशल इसके अंदर ग्लास प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी का भी यूज़ किया गया है और ये मतलब इसके साथ एक टैबलेट भी आता है जो कि आपके बहुत ज़्यादा सही रहेगा।
इसका मोटर जैसे मैंने बताया कि already eco silence drive motor है, बहुत ही कम पावर में बहुत कम साउंड प्रोड्यूस करता है और एक्वा सेंसर, लोड सेंसर सब कुछ इसके अंदर दिया हुआ है। ये इसका इंटेंसिव कढ़ाई प्रोग्राम देखिए, जहाँ पे वाटर को अराउंड 70 डिग्री सेल्सियस तक हीट करके आपकी कढ़ाई को धोता है और वेरियो सीट के साथ ये आपको मिलता है। फर्स्ट नंबर का best of the best dishwasher in India recommend करूँगा वो है LG का ये वाला मॉडल। ये एक वाईफाई dishwasher है, आप अपने स्मार्टफोन के थ्रू बहुत सारी जानकारी इसमें ले सकते हैं। इसकी जो कीमत है करीब फिफ्टी टू थाउजेंड रुपीज़ के आसपास चलती है। ये करीब छः से आठ मेंबर्स के लिए बहुत ज़्यादा सफिशिएंट है। ट्वेल्व फोर्टीन प्लस सेटिंग्स के साथ आता है। दो साल की इसके अंदर वारंटी है। साउंड देखिए फोर्टी फोर डी बी, बहुत ही कम इसमें साउंड प्रोड्यूस होता है। पानी भी देखिए मात्र नौ लीटर का ये पानी कंजप्शन करता है। नाइन वॉश प्रोग्राम मिलते हैं। दस साल की इसमें आपको मोटर के ऊपर वारंटी मिलती है, जो कि आपको और किसी ब्रांड में नहीं मिलेगा। मल्टी डायरेक्शन रोटेशन इसके मिलता है। इसके अंदर फीचर देखिए true steam, quad wash, dual wash, quiet, turbo, auto, eco, gentle, quick, ये सारे सारे इसके अंदर आपको वॉश प्रोग्राम मिलते हैं। और डिले करने चाहेंगे तो आप करीब ट्वेल्व आवर्स तक इसमें आप लोग डिले टाइम यहाँ पे सेट कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया ये ऑटोमेटिकली आपके स्मार्टफोन के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे सकता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा ये स्मार्ट है। इसका ट्रू स्टीम वाला फीचर देखिए, जहाँ पे ये स्टीम के थ्रू आपके जितने भी बर्तन है उसको चमकाता है, ताकि जितने भी वाटर स्पॉट है वो कहाँ हट जाए। इसके जो स्प्रे आर्म है, क्वाड वॉश, मतलब बहुत अच्छे तरीके से आपके जितने भी बर्तन है उसके कोने कोने में जाके बहुत अच्छे से ये क्लीन करता है। इसका रिव्यूज़ पढ़िएगा, बहुत ज़्यादा सही है। इसका जो फोल्डेबल टिन्स हैं ये भी काफ़ी, मतलब आप लोग बर्तन को काफ़ी अच्छे से एडजस्ट कर सकते हैं फोल्ड करके, और हाइट एडजस्टमेंट भी इसमें अंदर दिया हुआ है। और साथ साथ इसका टर्बो साइकिल जो कि बहुत ही अच्छे मतलब बहुत कम समय में ये काफ़ी अच्छे से आपके बर्तन को वॉश करके दे देगा। डुअल वॉश जो देखिए, जैसे कहीं भी आपको स्ट्रॉन्ग पावर चाहिए, बर्तन थोड़े हार्ड है, ज़्यादा गंदे तो स्ट्रॉन्ग और लाइट दोनों भी आप लोग एडजस्ट कर सकते हैं। हाफ लोड के साथ इसको चला सकते हैं। और इसके अंदर ना काफ़ी सारे आप लोग वॉशिंग साइकिल्स को भी डाउनलोड कर सकते हैं ऐप के थ्रू। और जिस, जो जैसे मैंने बताया ना, इसके अंदर एक स्मार्टफोन ऐप के थ्रू बहुत सारी जानकारी इसके अंदर आप मिलेगी, जो कि आप लोग डेफिनेटली मैंने इसका जो लिंक दिया है उस पर वहाँ पे भी जाके आप लोग चेकआउट यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे कुछ भी इसके अंदर इशू वगैरह है तो ये खुद ही आपको बता देगा कि क्या इशू है, आपको किस चीज़ को रिजॉल्व करना चाहिए, जो कि मुझे लगता है एक बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल चीज़ है। और LG का जो ब्रांड सपोर्ट रहता है हर एक इंडिया के हर एक कोने में आपको मिलेगा। तो डेफिनेटली मैं आपको ये वाला प्रोडक्ट हाईली रिकमेंड करूँगा। आप लोग अपने बजट के अकॉर्डिंग इन पाँचों में से कोई सा भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं।
सो, दोस्तों अभी आप सभी लोगों ने ये top five best dishwasher in India देखा। देखिए कितने सारे ब्रांड्स के आते हैं, किसी में कुछ फीचर है, किसी में कुछ फीचर है। तो आप जब लेने का सोचेंगे सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि आपको कि आपके साइज़ कितना, मतलब आपके किचन का साइज़ कितना है, क्योंकि देखिए ये करीब आपको 60 सेंटीमीटर मतलब काफ़ी इनका विड्थ ज़्यादा होता है। तो आप अपने पहले किचन में प्लेस खोज लीजिए जहाँ पे आपको इनलेट आउटलेट पाइप लगाने का प्लेस हो, क्योंकि ये थोड़ा साइज़ में बड़े होते हैं तो अपने साइज़ के अकॉर्डिंग आप dishwasher लीजिएगा।
सेकंड नंबर का पॉइंट आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि आपको कैपेसिटी देखनी है। ये यूजुअली आपको 8 प्लेस सेटिंग्स के साथ आता है, 10 टू 12 प्लेस सेटिंग्स के साथ आता है और ये 14 प्लस प्लेस सेटिंग्स के साथ भी आपको मिलता है। तो अगर आपका फैमिली मेंबर अगर 3 से 4 लोग हैं, बच्चे इंक्लूड के 3 से 4 लोग हैं, तो आप लोग डेफिनेटली 8 प्लेस dishwasher से डेफिनेटली मैनेज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके फैमिली मेंबर पाँच मतलब चार से मतलब छः, पाँच से छः के बीच में है तो डेफिनेटली आपको एक 12 प्लेस सेटिंग वाला dishwasher लेना चाहिए। लेकिन अगर आपके फैमिली काफ़ी बड़ी है, मतलब 7 प्लस अगर आपके फैमिली मेंबर्स हैं, तो डेफिनेटली आपको 14 प्लस या 14 प्लेस सेटिंग्स वाला dishwasher लेना चाहिए या उससे बड़ा dishwasher यहाँ पे लेना चाहिए। थर्ड नंबर का इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताऊंगा। देखिए ये जो भी dishwasher आप अगर आप लोग लेते हैं, इसके अंदर आप लोग बिल्कुल भी नॉर्मल वाला डिटर्जेंट वगैरह मत यूज़ करिएगा, क्योंकि अगर आप वो बिल्कुल काम नहीं करेगा और आपका dishwasher डेफिनेटली खराब होगा। तो अगर आप लोग कोई भी dishwasher लेते हैं तो आप लोग डेफिनेटली dishwasher के लिए जो अलग से डिटर्जेंट आता है या रिंस सेट आता है, ये दोनों ही चीज़ लीजिएगा। ये दो चीज़ आपको लेना ही पड़ेगा, क्योंकि देखिए जो dishwasher का डिटर्जेंट है तो वो कुछ अलग तरह से काम करता है आपके नॉर्मल डिटर्जेंट से। साथ साथ यहाँ पे आपको रिंस सेट वाला भी आपको लेना पड़ेगा। रिंस सेट बेसिकली क्या है, जब आपके बर्तन धुलते हैं अगर आपके बर्तन में पानी का ड्रॉपलेट बच जाता है तो मतलब आपको रिंस सेट डालना पड़ेगा। जैसे ही आप उसमें रिंस सेट डालेंगे तो आपका जो बर्तन है बिल्कुल चिकना, एक भी उसके अंदर पानी का ड्रॉपलेट आपको नहीं मिलेगा। ऐसा लगेगा जैसे कपड़े से पोंछ के बर्तन आप लोग रखते हैं ना, उस स्टाइल से आपका पूरा बर्तन वहां से निकल के आएगा। सो ये आपका तीसरा मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपको यहाँ पे dishwasher स्पेसिफिक डिटर्जेंट या रिंस सेट ही आपको लेना है। उसके बाद आप लोग कंसिडर कर सकते हैं इसका साउंड, क्योंकि देखिए हर किसी का dishwasher का अलग-अलग साउंड है, किसी का थोड़ा ज़्यादा है, किसी का थोड़ा कम है। तो आप अपने नीड के अकॉर्डिंग उसमें भी देख सकते हैं कि किसका साउंड थोड़ा कम है। कम साउंड होने से थोड़ा सा आवाज़ कम हो गई, जैसे वॉशिंग मशीन में देख लीजिए एक मोटर की आवाज़ आती है, करेक्ट, सेम टू सेम इसमें भी आपको उस तरह का साउंड आता है। तो आप लोग अगर बहुत दूर हैं तो आप लोग कोई ज़्यादा साउंड वाला भी ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करिए एक कम साउंड वाले। हालांकि यहाँ पे मैंने जितने भी आपको dishwasher दिखाए हैं इनका साउंड लेवल बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे कम है। उसके बाद बहुत सारे इसके अंदर आप लोग ना वॉश के सेटिंग्स देखेंगे, quick wash, advance wash, intense wash, इस तरह के बहुत सारे आपको इसमें वॉश के तरीके मिलेंगे। ये बेसिकली अलग-अलग नीड्स के अकॉर्डिंग आप लोग यूज कर सकते हैं। जैसे मान लो क्विक वॉश, जैसे आपको बहुत जल्दी बर्तन धोना है तो आप लोग क्विक वॉश में कर सकते हैं। वो बेसिकली अराउंड 60 मिनट्स के अंदर ही आपका पूरा वॉश करके सुखा के आपको बर्तन दे देगा। हालांकि मैं आपको हमेशा रिकमेंड करूंगा आप लोग ऑटो फीचर में ही रखिए, जिसके कारण जिसके चलते आपका जो बर्तन है वो काफ़ी अच्छे से यहाँ पे वॉश होते हैं। उसके बाद आप लोग डेफिनेटली सुनेंगे उसके अंदर एक इंटेंस वॉशिंग वाला फीचर, जैसे मान लीजिए आपका बर्तन बहुत ही ज़्यादा गंदे है, मतलब बहुत ज़्यादा तेल मसाला उसमें लगा हुआ है, तो इंटेंस वॉशिंग वाला आप लोग बटन डेफिनेटली यूज कर सकते हैं, जो उसका फीचर आता है जिसके अंदर थोड़ा वॉश टाइम डेफिनेटली ज़्यादा समय लेगा, ज़्यादा पानी कंज्यूम करेगा, ज़्यादा पावर कंजप्शन डेफिनेटली करेगा, लेकिन आपका जो बर्तन होगा वो बहुत अच्छे से धुल जाएगा और बहुत सारे बर्तन एक बार में अच्छे से आपको धुल के मिल जाएंगे।
एक और पॉइंट आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ, देखिए जो सबसे ज़्यादा गंदे बर्तन होते हैं उसको कोशिश करिए आप थोड़ा कॉर्नर में रखिए, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है जेट्स का स्प्रे जो आता है वो अच्छे से आपके उन गंदे बर्तन को बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे क्लीन कर सकता है। मतलब कोशिश करिए आप हमेशा जब भी बर्तन रखेंगे तो जितने भी गंदे, जो बहुत ज़्यादा गंदे बर्तन उसको थोड़ा सा कोने में रखिए। और बर्तन को प्लेस करते समय भी आपको अच्छे से ध्यान देना है कि कोई भी बर्तन एक्स्ट्रा बाहर मत निकले, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी बाहर वगैरह निकला तो जो, जो जेट स्प्रे है वो शायद मे भी यहाँ पे फंस सकता है, अच्छे से काम यहाँ पे नहीं कर सकता है। फिफ्थ पॉइंट आपको डेफिनेटली ध्यान देना है, उसके एडजस्टेबल रो आपके dishwasher में डेफिनेटली होना चाहिए। देखिए यहाँ पे जितने भी मैंने दिखाया है उसके सबके अंदर जो अपर लेयर है वो एडजस्टेबल है, मतलब वो रैक आप निकाल के नीचे, जैसे मान लीजिए कोई बड़ा कढ़ाई है तो एडजस्टेबल रैक आप थोड़ा ऊपर रखिए ताकि अपने कढ़ाई अच्छे से एडजस्ट हो पाए। तो इस तरह का एडजस्टल एडजस्टेबल रैक उसमें डेफिनेटली यहाँ पे होना चाहिए। उसके बाद आपको कंसिडर करना चाहिए उसकी वारंटी, कम से कम एक से दो साल की वारंटी आपको उसमें मिलनी ही चाहिए। हालांकि जो मैंने यहाँ पे कुछ और भी ब्रांड्स देखा है जिसके अंदर आपको मोटर पे वारंटी मिलता है, लेकिन कई सारे यहाँ पे dishwasher में आपने देखा होगा उसमें रस्ट वाली वारंटी मिलती है, मतलब एंटी जो रस्ट वगैरह हो कंपोनेंट होगा उसको उसके लिए यहाँ पे वारंटी मिलती है। तो कोशिश करिए अगर मोटर में भी अच्छी खासी वारंटी मिलती है तो क्यों ना हम एक अच्छा वाला वारंटी जिसमें आपके सर्विसेज में अच्छे मिले, आपके एरिया में काफ़ी उसकी सर्विस अच्छी हो, वो वाला ही आपको यहाँ पे ब्रांड लेना चाहिए। उसके बाद चाइल्ड सेफ्टी फीचर इसमें बहुत अलग अलग तरह के बहुत सारे इसमें फीचर मिलते हैं, लेकिन बेसिक टू बेसिक मैं ध्यान दूं तो यहाँ पे आपको क्लीनिंग पे अच्छे से ध्यान देना चाहिए कि आपका जो dishwasher है वो कितना अच्छे से आपको क्लीन करके दे रहा है। क्योंकि देखिए dishwasher में बस आपको थोड़ा बहुत ऊपर का जो कचरा वगैरह उसको निकालना है, dishwasher में सारे बर्तन रखने हैं और एक बटन दबाएंगे बिल्कुल 60 मिनट के अंदर आपके सारे बर्तन धुल भी जाएंगे और स्पेशली सूख के बाहर निकलते हैं, क्योंकि dishwasher पहले अच्छे से इसको क्लीन करेगा, पूरा डर्ट निकालेगा, वो स्टीम हो गया, हीट के चलते उसके बर्तन को सुखाएगा, पूरा पानी बाहर निकालेगा, उसके बाद वो आपके बर्तन पूरा सुखा के मतलब अच्छे तरीके से सारे जर्म्स वगैरह क्लीन कर बिल्कुल बेहतरीन तरीके से आपको क्लीन करके बर्तन देता है। ये बेसिकली टाइम भी बचाता है, पानी बहुत ज़्यादा बचाता है, क्योंकि देखिए पर साइकिल में करीब 9 से 10 लीटर के आसपास ये पूरा पानी इस्तेमाल करता है। अगर हम लोग नॉर्मल वॉशिंग करेंगे तो बहुत ज़्यादा पानी यहाँ पर वेस्ट होता है, लेकिन ये जो dishwasher होते हैं वो बहुत ही कम पानी का यहाँ पे यूज़ डेफिनेटली करते हैं। और एक और बात, अगर आप लोग कोई dishwasher लेते हैं तो उसके अंदर आप लोग बर्तन में जो देख सकते हैं आपको बेसिकली स्टेनलेस स्टील वाले बर्तन हो गया, dishwasher से प्लास्टिक बर्तन हो गया, इस तरह के बर्तन की को ही आपको यूज़ करना चाहिए। आप लोग इसके अंदर एल्युमिनियम हो गया या लकड़ी वाले बर्तन, इस तरह के बर्तन को कहीं भी, भी यूज़ नहीं कर सकते हैं। नॉन स्टिक तवा वगैरह भी आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि देखिए अंदर ये गर्म पानी से धुलता है, जब गर्म पानी से धुलेगा तो उसकी कोटिंग खराब होती है और थोड़ा सा रिएक्शन डेफिनेटली यहाँ पे हो सकता है। वुड वाला होगा तो थोड़ा खराब हो सकता है। अगर नॉन dishwasher से प्लास्टिक अगर आप लोग यूज़ कर सकते हैं वो पिघलने के उसमें चांसेस हैं। तो आप लोग प्लीज़ जब भी इस्तेमाल करें प्लीज़ उसका मैनुअल्स को अच्छे से पढ़िए और उसी तरह के उसमें बर्तन को ही यूज़ करिए। हालांकि सारे में आपको डेमो वगैरह मिल जाएगा, इंस्टॉलेशन के समय कस्टमर रिव्यूज़ कस्टमर का कॉल भी आएगा, सब कुछ आपको बताया जाएगा किस तरह से यूज़ करना है। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जानकारी जो कि मुझे लगा कि आप सभी को बताना चाहिए। हालांकि मैंने उससे ज़्यादा जानकारी मैंने वीडियो के बीच में भी आपको दे दी है, जहाँ पर मैंने सारे फीचर्स के बारे में बताया। सो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग को ये सारी की सारी जानकारी पसंद आई होगी। ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को प्लीज़ आप लोग लाइक करके मुझे ज़रूर बताइएगा, पसंद नहीं आया तो डिसलाइक मारना। आप लोग प्लीज़ अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा कि आपको इस वीडियो में क्या अच्छा लगा, कौन सी जानकारी आपको सही लगी, और मैं ताकि मैं इस नेक्स्ट वीडियो में इससे और अच्छा यहाँ पे कंटेंट इंप्रूव करूँगा। और ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को प्लीज़ दूसरे के साथ शेयर भी करिए ताकि वो भी इस वीडियो को देखें और इस तरह की जानकारी यहाँ पे ले पाएँ। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching, enjoy.